सौ रूपी में कुछ होने वाली है चेंजिंग जिससे आप को भारी निक्सान हो सकता है तो आप जानने की आखिर कैसे चेंजिंग आएंगी और क्या आपको परसानिया उठाने पड़ जाएगी तो आप इस पेडियो को देखते जाए और उस बदलाव से बचने की परयास करे उस नुकसान से बचने की परयास करें तो पांच सो और हजार की नोटों की बाद अब रिजर बैंक आफ इंडिया की नजर सौ रूपे के नोट पर है अब आर वी आई सौ की नोटों की सफाई करेगी हलांकि ये नोट बंदी की तरह नहीं होगा रिजर बैंक पहले सौ रू मतलब आगे नोट छपा जाईगी उसके बाद बजार में आ जाईगी उसके बाद पुराने नोटों को बजार से सधारन पर किलिया के तरह उठाई जाईगी आर वी आई का फोकस परस 2005 पहले के से नोटों को चलने से बाहर करने का है यहनि पुराने नोट को बंद करने का फ फैसला किया था इसके बाद बजार में 100 रुपे के नोट का भी बंद करने का फैसला यह ज़र चुका है यह बंद होने वाले अब 100 रुपे के नोट भी तो इसके अलावे बैंकों को 100 रुपे के नोट बढ़ाने और अपने 1050 एटियम को 100 एक्शिव लिशिव करने का निदेश पहले ही दे चुकी है यानि ऐसे एटियम जिसमें केवल 100 रुपे के नोट निकलेंगे पुराने नोट बैंक में डंप कर दिये जाएंगे कहना है सरकार का कि 100 पे के नए नोट छपा दिया जाए पहले और उसके बाद इसके रंग से अधिक परिवर्तन नहीं होगा लेकिन यह 25 चिरिज के नोट से भीन होगा और इसकी साइज में अंतर हो सकता है इस नोट को बाजार में उतार कर 100 के पुराने नोट चलन से बाहर किये जाएंगे हलां कि इसे नोट बंदी के नियम की तरह नहीं लागू किया जाएगा बाजार में जैसे जैसे 100 रुपे के नोट आएंगे वैसे वैसे पुराने नोट को इकठा किये जाएंगे और उन्हे प्रोस्रोसिंग के लिए RBI में भेजा जाएगा और उसके बाद हलाम की जो भी यह सब हो रहा है वह भष्टा-चार कावाधन की लेकर हो रहा है लेकिन जो हो रहा हो अच्छा ही होगा अलाम की अधी समय है आप नोट को अलाम से जमा करके रख लिए और उसके बाद जब पुराने नोट को वीड़ा करने का समय है तो आप अराम से वीड़ा कर दीजिए उसे और नए नोट को अपना लिजे लेकिन अगर आप उसके बारे में नहीं जानता हैंगे तो हो सकता है पुराने नोट आपकी धर पर ही रखे रह जाएंगे और नोट फिर कोई काम के ताकि और भी अच्छी अच्छी जैनकरिया आप हमसे पासगे तो जल्डी कीजिए सबस्क्राइब कर ले और साथी साथ अपने दोस्तों के साथ मेरी वीड़ियो को सेर करे और उन्हें भी सबस्क्राइब करने के लिए बोले ताकि आपके साथ ये भी हमसे कुछ अच्छी जल्दी से जल्दी सबस्क्राइब